हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nishit, welcome to MP exam wallah। और दोस्तों आज के सेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके सामने एक और बहुत ज़बरदस्त ट्रिक लेकर आया हूं और ट्रिक हम उन क्वेश्चंस की बनाते हैं जो कि रेगुलरली एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और जो कि आपकी पूरी की पूरी जो मेहनत है उसको और समय बचाने के लिए हम इन ट्रिक्स का यूज़ करते हैं। तो चलिए आज का मुद्दा क्या है, आज की ट्रिक क्या है वो समझ लेते हैं। मेरा वादा है एग्जाम में बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ट्रिक को समझना। और आज की ट्रिक हमारी एक स्पेशल कंडीशन पर है। क्या स्पेशल कंडीशन है? अगर आपके सामने कभी x plus one by x बराबर दो लिखा आए तो x की power n plus one by x की पावर n कितना होता है और x की power n minus one by x की पावर n कितना होता है। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे सर ये क्या लिखा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो चलो मैं नंबर के हिसाब से आपको समझा देता हूं। सपोज मैं आपसे बोलूं कि अगर x plus one by x की वैल्यू दो है, ठीक है, और मैं आपसे पूछूं कि चलो बताओ x cube plus one by x cube की वैल्यू कितनी होगी, या मैं आपसे पूछ लूं कि बताओ x की power five plus one by x की पावर फाइव कितनी होगी। अब यहां तक तो फिर भी बच्चे बोलेंगे चलो सर थोड़ी सी हिम्मत हम भी कर लेंगे, बट अगर मैं आपसे पूछ लूं कि चलो बताओ x की पावर 50 प्लस वन बाई एक्स की पावर 50 कितना होगा, या मैं आपसे पूछ लूं कि बताओ x की पावर 500 प्लस वन बाई एक्स की पावर 500 कितना होगा। अब बहुत सारे लोगों के हाथ पांव फूलने लगेंगे, बोले सर पांच तक ठीक था, आप तो 50 और 500 तक ले गए। ये क्वेश्चन इतना सिंपल है। क्या क्वेश्चन है, कितना सिंपल है, इसे समझने के लिए आपको सबसे पहले जो चीज समझनी है वो क्या, कि अगर आप इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, अच्छा मैं थोड़ा सा सॉल्व करके भी बता देता हूं, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है। इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो एलसीएम ले लेते हैं, इसका एक्स स्क्वायर इधर हो जाएगा plus one equals to two x. अच्छा इस टू एक्स को इक्वल टू के इधर ले आओ तो ये क्या हो जाता है, x square minus two x plus one equals to, इधर तो कुछ बचा नहीं तो जीरो हो गया। ये किसका स्क्वायर है, ध्यान से देखोगे तो ये x minus one का होल स्क्वायर है। अच्छा x minus one का whole square equals to zero का मतलब क्या होता है, किसी भी नंबर के स्क्वायर को अगर आप जीरो से इक्वेट कर रहे हो, या ये आप बोलो किसी भी नंबर का स्क्वायर जो है वो जीरो है, इसका मतलब क्या है, वो नंबर खुद अपने आप में जीरो है, यानी x minus one खुद अपने आप में जीरो है। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि x minus one अपने आप में जीरो है, यानी x कितने के बराबर होगा, वन के बराबर होगा कि नहीं होगा। और यही तो हमारी आज की ट्रिक बोल लो, कंसेप्ट बोल लो, जो चाहे बोल लो, ठीक है, बट इसे ध्यान रखना क्या कि अगर आपके सामने कभी भी x plus one by x बराबर दो लिखा आता है तो हमेशा ये जो x की वैल्यू है ये कितने के बराबर होगी, x की वैल्यू वन के बराबर होगी। अब आपको हर बार इतनी लंबा कैलकुलेशन नहीं करना है, इस चीज को दिमाग में बैठाकर याद कर लो भाई, ठीक है। चलो मैं इसे यहां से हटा रहा हूं ताकि आपको ये सारा कंफ्यूजिंग मामला ना दिखे, आपको बस ये दिखे कि अगर x plus one by x बराबर दो है यानी x की वैल्यू वन होगी। और अब मेरे ख्याल से आपके लिए ये सारे क्वेश्चंस बहुत आसान हो गए।
भाई वन की पावर में आप कुछ भी चढ़ाओगे, जैसे x plus one by x बराबर दो बोला है तो आपके दिमाग में क्या है कि x की वैल्यू तो वन के बराबर है, और अगर x की वैल्यू वन के बराबर है तो वन की power three plus one by one की पावर थ्री, भाई वन की पावर में कुछ भी चढ़ाओगे क्या आता है, वन आता है। तो हर बार आपको यहां भी वन मिलेगा और ये वन अपॉन वन मिलेगा, तो हमेशा आंसर कितना मिलेगा, दो। वन की पावर फाइव, भाई वन ही होता है, सही है, वन अपॉन, फिर ये वन की पावर फाइव वन होता है, तो one upon one again one होगा, तो वन प्लस वन हमेशा क्या मिलेगा, दो मिलेगा। अब आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि एक की पावर कितना हो जाएगा, पचास, एक की पावर पचास हो, पांच सौ हो, मिलेगा तो वन, यानी ये हो जाएगा one plus one equals to two, और इसका आंसर भी टू होगा। इसीलिए मैंने आपसे बोला कि अगर x plus one by x की वैल्यू दो है तो x की power n plus one by x की पावर n हमेशा कितना होगा, दो होगा। इस बात से फर्क नहीं पड़ेगा कि n की वैल्यू पांच है, पचास है, दो लाख है, दो करोड़ है, बीस अरब है, कुछ भी हो, n की वैल्यू कुछ भी हो, क्योंकि वन की पावर में कुछ भी चढ़ाओगे वन ही आता है। तो one plus one by one यानी वन प्लस वन हमेशा कितना मिलेगा, दो। बट सेकंड क्वेश्चन का आंसर दो नहीं होगा। अब मेरे ख्याल से जिनके पास थोड़ा बहुत दिमाग है वो ये बात समझ पा रहे होंगे कि सेकंड क्वेश्चन का आंसर दो क्यों नहीं होगा, क्योंकि वन की पावर में कुछ भी चढ़ाओगे वन आता है, यहां पर वन अपॉन वन की पावर में कुछ भी चढ़ाओगे वन आता है, बट साइन लगा है बीच में माइनस का, यानी वन माइनस वन हमेशा आंसर देगा जीरो। बोलो बात समझ में आई? तो आपके सामने सिंपल सा मैं इसे समराइज कर देता हूं क्या, कि अगर आपके सामने x plus one by x की वैल्यू दो है तो x की वैल्यू कुछ भी चढ़ा दो तो x की power n plus one by x की पावर n कितना होगा, दो होगा। अब कभी ये पावर दो हजार आ जाए तो घबराना मत, दो हजार तेईस आ जाए तो घबराना मत, दो करोड़ आ जाए तो घबराना मत, ठीक है। इसका वैल्यू हमेशा दो होगा और अगर साइन माइनस का रहेगा तो हमेशा आंसर जीरो होगा, चाहे पावर कुछ भी हो। बात समझ में आ गई? अब मैं उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आप लोग बहुत आराम से बना पाएंगे। अगर x plus one by x की वैल्यू दो है, x plus one by x की वैल्यू कितनी है, दो है, तो यहां से हमने सबसे पहले क्या समझा कि भैया x की वैल्यू वन होगी। ये आप बिल्कुल दिमाग में बिठा लें, स्पेशल कंडीशन समझकर इसे, कि अगर x plus one by x की वैल्यू दो है तो x की वैल्यू वन होगी। इसका आंसर कितना होगा, वन की पावर दो सौ प्लस वन बाय वन की पावर दो सौ, तो ये भी वन है, ये भी वन है, आंसर होगा दो। यहां पर आंसर कितना होगा, सोच समझ कर देना, बीच में माइनस का साइन है, तो वन की पावर पैंतीस वन होता है, वन की पावर पैंतीस वन होता है, बट माइनस का साइन है, आंसर होगा जीरो। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? मुझे नहीं लगता अब आपको यहां पर किसी प्रकार की कोई समस्या, दिक्कत, तकलीफ, परेशानी, दुख, दर्द, पीड़ा, कष्ट होगा। कहां होगा वो सुन लो। आपको दुख, दर्द, पीड़ा, कष्ट होगा थोड़ा सा इस कंडीशन में। कहां पर? जहां पर x plus one by x की वैल्यू दो नहीं माइनस टू है। अब आप बोलोगे सर ये माइनस टू कहां से आ गया? कुछ इतना टेंशन वाली बात नहीं है। अगर x plus one by x की वैल्यू माइनस टू है, इसका मतलब है x की वैल्यू वन नहीं माइनस वन है। अब बोलोगे सर माइनस वन, हाँ बिल्कुल रख के देख लो, ये माइनस वन हो जाएगा, ये one plus one upon minus one, तो ये भी माइनस वन, ये भी माइनस वन, दोनों मिलाकर माइनस टू होगा कि नहीं होगा? यानी x की वैल्यू सेटिस्फाई हो रही है ना, और अगर x की वैल्यू सेटिस्फाई हो रही है अपना काम हो रहा है। बट जब भी माइनस वन आएगा x की वैल्यू तो पावर के कारण इफेक्ट होगा, पावर इवन है या ऑड है उससे फर्क पड़ेगा। यहां पर ध्यान से देखो, पावर n power n, यहां पर मैं नहीं बोल सकता इसका आंसर दो होगा या जीरो होगा, पर दो और जीरो में से कुछ एक ही होगा। बोलो बात समझ में आई, क्लियर है? दूसरी बात, दूसरी बात, इसका आंसर जीरो बोल सकता हूं मैं हर बार। इसका आंसर मैं हर बार क्या बोल सकता हूं? जीरो बोल सकता हूं। क्यों? इसीलिए बोल सकता हूं कि अगर ये माइनस वन की पावर पांच होगा, माइनस ये होगा माइनस वन की पावर पांच, पांच को मैं बेसिकली ऑड नंबर रिप्रेजेंट करने के लिए बोल रहा हूं कि अगर ये पांच की जगह कोई भी ऑड नंबर हुआ तो क्या होगा? तो ये होगा माइनस वन और ये हो जाएगा माइनस वन, बट ये माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस वन, तो ये ऑड के केस में तो हो जाएगा जीरो। बट अगर ये इवन भी होता है तो भी ये जीरो ही होगा। पांच की जगह आप चार ले लो, एक काम करो, तो माइनस वन की पावर चार, चार मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि ये एक इवन नंबर का रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, माइनस ये हो जाएगा वन अपॉन माइनस वन की पावर चार। इसका मतलब क्या हुआ, ये भी प्लस वन है, ये भी प्लस वन है, बट दोनों के बीच में साइन है माइनस का, तो ये आंसर हो जाएगा जीरो। यानी ये अगर माइनस भी है, x की वैल्यू माइनस वन भी है, तो ये आंसर तो हर कंडीशन में जीरो देगा, बट यहां पर जीरो और टू में नहीं बोल सकते क्या होगा। क्यों नहीं बोल सकते, कैसे नहीं बोल सकते, चलो अगली स्टेज पर समझते हैं। अगर आपके सामने कंडीशन है x plus one by x की वैल्यू माइनस टू, तो इतना तो आपको समझ में आ गया है कि x की वैल्यू माइनस वन होगी, बट अब इस बात से बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा कि पावर में कितना लिखा है। जैसे यहां पर पावर में लिखा है 200, अब भैया क्योंकि पावर है इवन नंबर तो माइनस को कर देगी पॉजिटिव, बोलो हाँ करेगी कि नहीं करेगी, तो ये कितना हो जाएगा माइनस वन की पावर 200 यानी प्लस वन, ये कितना हो जाएगा माइनस वन की पावर 200 यानी प्लस वन, तो ये प्लस वन ये प्लस वन दोनों को मिलाकर आंसर कितना होगा, प्लस टू का आंसर होगा। यहां तक कोई दिक्कत नहीं किसी को। बट जैसे ही ये बात आएगी सेकंड कंडीशन पर, यानी अब ध्यान से देखना, माइनस वन की पावर है 25, plus one by minus one की पावर है पच्चीस। यहां पर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये माइनस वन ही रहेगा और ये भी माइनस वन ही रहेगा, तो माइनस वन और माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। बोलो क्लियर है? बट फिर मैं याद दिला दूं, माइनस अगर बीच में आएगा यानी x की पावर 35 माइनस वन बाई एक्स की पावर 35, तो आंसर जीरो ही होगा। चाहे तो रख के देख लो, माइनस वन की पावर 35 ऑड नंबर है तो माइनस वन आएगा, ठीक है, माइनस, ये भी माइनस वन आएगा, बट माइनस वन और माइनस वन कैसा हो जाएगा, प्लस वन, तो ये कुल मिलाकर क्या हो जाएगा, minus one plus one equals to zero. तो अगर x plus one by x की वैल्यू माइनस टू है तो माइनस वाला आंसर हमेशा जीरो होगा, बट जब पावर पॉजिटिव में होगी तब इसका आंसर कुछ भी हो सकता है, प्लस टू भी हो सकता है, माइनस टू भी हो सकता है। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी, इतनी बड़ी कोई समस्या है नहीं, ठीक है। अच्छा, पिछले वाले स्लाइड पे शायद मैंने यहां पर जीरो लिख दिया था, इसे सुधार लीजिए, या तो ये आंसर प्लस टू होगा या ये आंसर माइनस टू होगा। कब प्लस टू होगा कब माइनस टू होगा वो भी मैं बता देता हूं। अगर x की पावर इवन हुई, ठीक है, x की पावर इवन हुई तो ये आंसर प्लस टू होगा, बट अगर x की पावर ऑड हुई, x की पावर ऑड हुई तो ये आंसर माइनस टू होगा। मेरे ख्याल से अब आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलिए, अगर आपको यहां तक बात समझ में आ गई है तो आपके लिए एक छोटा सा सवाल मेरी तरफ से। क्या है सवाल? ये रहा सवाल, x की power five plus one by x की पावर फाइव बराबर दो। इससे क्या समझ में आया? इससे यह समझ में आया कि x value five कितने के बराबर है? वन के बराबर है। अब यहीं पर आपको समझना है क्या x की वैल्यू वन नहीं है, x की पावर फाइव की वैल्यू वन है। तो आपको देखना पड़ेगा क्या ये नंबर पांच में टूट सकता है? बिल्कुल टूट सकता है। इसे बोलेंगे x की पावर फाइव की power five plus one by x की पावर फाइव की पावर फाइव। बोलो ठीक है, बात समझ में आ गई। यहां वन रखेंगे, वन की पावर फाइव वन होता है, यहां वन रखेंगे, वन की पावर फाइव वन होता है, आंसर होगा दो। यहां क्या होगा? तो देखो इस सिक्सटी को ध्यान से देखना, इसे मैं बोल सकता हूं x की पावर फाइव की power six minus one by x की पावर फाइव की पावर सिक्स। अब आप बोलेंगे सर यहां पर वन रखने पर यह प्लस हो जाएगा, वन ही रहेगा बेसिकली, तो ये हो जाएगा one minus one upon one, answer होगा जीरो। बोलिए क्लियर है? मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी, जो मैं एक्सप्लेन करना चाह रहा था आपको समझ में आ गया होगा। और इस टाइप के क्वेश्चन में कहां पर प्लस वन लेना है, कहां पर माइनस वन लेना है और कहां पर पावर के साथ चलना है, ये आप सभी को समझ में आ गया होगा। इस टाइप के क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, एग्जाम में रेगुलरली पूछते रहते हैं। तो चलिए आप ही बताइएगा मुझे सेशन कैसा लगा कमेंट्स में। अगर अच्छा लगा तो एक बार थम्स अप जरूर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक keep studying, stay safe, thank you, tata bye bye, take care and जय हिंद।